नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? आइए भगवान जी को प्रणाम करते हैं और शुरू करते हैं। आज मैंने पूरा जो भी पानी मैं प्लांट्स को दे रही हूँ, उसमें जो भी मेरे पास छाछ थी वो मैंने मिला दी है। और अब हम सब पौधों को पानी देंगे। छाछ के मैंने लास्ट टाइम यूज़ करा, उसके रिज़ल्ट मुझे अच्छे लगे। और सबके कमेंट्स भी इतने प्यारे प्यारे आए थे कि मैं मोटिवेट हो गई। मैं सब पौधों में अब तो छाछ देने वाली हूँ। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो, ये कोने में जेड के प्लांट रखे हैं। जो balcony की हालत है उसे प्लीज़ इग्नोर करो। हम लोग रेंट पे रहते हैं और हम यहाँ पे ज़्यादा रिपेयर करवा नहीं सकते हैं, मतलब नॉट अलाउड. फिर थोड़ा बहुत कुछ करूँगी तो मैं ही करूँगी, तो वो you know मैं तो बेचारे पौधों को ही सस्टेन करना मेरे लिए मुश्किल होता है। नहीं, मुश्किल नहीं होता, मेरे पौधे मुझे बहुत प्यारे हैं, तो मेरा फोकस प्लांट्स पे रहता है। आसपास का जो एनवायरनमेंट है उसको मैं ज़्यादा फोकस करती नहीं हूँ। और हमें बहुत सारे अप्रूवल, मतलब सब मकान मालिक से बात बात करके बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, इसलिए फिर हम लोग अवॉइड करते हैं कि ठीक है, जैसा है वैसा अच्छा है। तो ये देखो, ये सब अपराजिता के पौधे में नई ग्रोथ आ रही है, कुछ कुछ पौधों में ठीक ठाक ग्रोथ आ रही है। ये देखो, अच्छे लग रहे हैं ना पौधे। यही छाछ का पानी मैं दे रही हूँ सबको। और ये टॉनिक वाटर मेरे पौधों को मिल रहा है। ये मेरे पौधे बहुत ही बहुत ही खुश हो जाने वाले हैं। आजकल एक भी दिन पानी नहीं दो तो एकदम सूख जाते हैं और लीव ऐसे कर्ल हो जाती हैं, देखो कि अच्छा नहीं लगता है फिर, तो हम लग जाते हैं। इसमें भी ग्रोथ आ रही है। देखो, ये रबड़ के प्लांट में एक और नई लीफ निकल रही है। और जो ये कर्ल सी लीफ है ये पहले थी, मतलब विंटर्स के टाइम में डॉर्मेंट हो गया था, तो उस टाइम पे वो लीफ छोटू सी थी। अब जैसे जैसे स्प्रिंग आया वो लीफ देखो इतनी बड़ी खुल गई है और नई लीफ भी आ रही है। मेरी बड़ी इच्छा होती है कि मैं एक कटिंग लगा लूँ, पता नहीं <laughs> फिर डर लगता है कहीं पौधा ख़राब ना हो जाए, इसलिए मैंने करूँगी पहले इसको रिपोर्ट करूँगी फिर कटिंग करूँगी। और ये देखो, हम लगे पड़े हैं सब पौधों में पानी देने के लिए। बड़ी बाल्टी में खिसकाने में मुझे एक्चुअली बैक पेन का भी इशू है, तो बड़ी बाल्टी मैं खिसका के ला नहीं सकती हूँ, तो मैं छोटी छोटी बाल्टी में लेके आके पानी देती हूँ। और ऑल्दो थोड़ा धीरे हो जाता है, पर यही एक तरीका है मेरे पास। खैर चलो आगे चलते हैं। कुछ पौधों में ग्रोथ अच्छी आ रही है, कुछ पौधे जा रहे हैं जिसके मैं बहुत दुखी हूँ।
पर यही आ, मतलब विंटर प्लांट्स लाओ तो ये एक सोच के रखना होता है कि वो ज़्यादा दिन हमारे साथ नहीं होंगे। यही सोच सोच के मैं दुखी भी हो रही हूँ और नए प्लांट्स भी ला रही हूँ जो समर के हिसाब से है। और समर के प्लांट्स नॉर्मली थोड़े ज़्यादा चल जाते हैं। आप विंटर्स में थोड़ी केयर करो तो वो नेक्स्ट समर में भी वापस आ जाते हैं। बट विंटर के प्लांट की तो होती है तीन चार महीने की लाइफ साइकिल है और वो मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो वही कोई कोई कुछ कुछ वीडियोस देख रही हूँ जिसमें कुछ विंटर्स के प्लांट हैं, जैसे कि पिटूनिया, डायंथस गुदा ये, अरे यार भूल जाती हूँ हमेशा मैं। रहने दो, भूल ही गई हूँ। <laughs> खैर कुछ विंटर के प्लांट्स हैं जो बोलते हैं सेव कर सकते हैं, बट भाई मैं विंटर के प्लांट्स विंटर में ही सेव नहीं कर पाई हूँ, उनको समर में कैसे सेव करूँगी। तो ये है। और यहाँ पे एक छोटा सा तुलसी जी का पौधा लगाया था जो कि आगे नहीं चल पाया, तो हम उसको निकाल के फिर ये कड़ी पत्ता का छोटा सा पौधा है। और नॉर्मली लोग कड़ी पत्ते को बड़े गमले में लगाते हैं, बट अभी ये बहुत छोटा है तो मैं इसको पहले छोटे पॉट में लगाऊंगी, फिर जब ये इससे बड़ा हो जाएगा तब मैं इसको बड़े पॉट में लगाऊंगी, क्योंकि फिर ज़्यादा छोटा सा जो पॉट छोटा सा प्लांट जो होता है उसको ज़्यादा बड़े पॉट में अगर लगा देते ना तो वो मेरे यहाँ तो ख़राब ही हो जाता है। और ये देखो, ये जो तुलसी का पौधा था पूरा रेत में ही लगा हुआ था, इसलिए शायद वो ख़राब हो गया। मैं नए जो प्लांट्स लाती हूँ उनकी रूट्स को जो डिस्टर्ब नहीं करती हूँ <clears throat> क्योंकि कई बार ऐसा मेरा साथ हुआ है कि मैं रूट्स डिस्टर्ब करी और वो पौधा ख़राब हो गया। खैर बिना करे भी वो <laughs> नहीं रहता है, बट हाँ ये पौधे को ऐसे ही रख देती हूँ रूट बॉल को, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे अपना आगे आगे बढ़ता है अपनी गुड़ाई में वो ठीक होता रहता है। तो ये मैं लगा रही हूँ। और don't worry, यही सेम मिट्टी नहीं लगा रही हूँ, मिट्टी मैं दूसरी लगाने वाली हूँ इसके अंदर। और देख रही हूँ धीरे धीरे। आप सोच रहे होंगे ना पानी देते देते ये पौधे में पौधा प्लांट करने कैसे लग गई, भाई साहब ऐसे ही होता है मेरे साथ में। पौधे मैं एक काम करने लगती हूँ, फिर मुझे दिखाई देता है अरे इसको भी ज़रूरत है इस पौधे को, तो ये करने बैठ जाओ, अरे यहाँ पे ये रह गया ये करने बैठ जाओ। ऐसे करते करते मुझे पानी देने में ही कम से कम दो ढाई घंटे लग जाते हैं। फिर हमारे घर वाले चिल्लाते हैं भाई कुछ तो घर का तो काम कर लो। हाँ, ये भी तो घर का ही काम है ना, घर के ही है, देखो कितनी सुंदरता बढ़ा रहे हैं, ऑक्सीजन दे रहे हैं, अच्छा लग रहा है। खैर छोड़ो, मेरा दुख कोई नहीं समझेगा। तो हम इस पौधे को दे रहे हैं अच्छी वाली मिट्टी है, मैं बाहर से नर्सरी से लाई हूँ और हमारे जो आसपास की मिट्टी वो अच्छी नहीं है, तो ये मैंने प्रीमिक्स मंगाई है, उसमें खाद वाद मिला के दी है उन्होंने। और दूसरे पौधों पे तो ठीक ठाक रिज़ल्ट आ रहा है, अब देखते हैं इसका क्या होता है।
और ये लगी हो धीरे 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 धीरे। और देखो इस पौधे को मिल रहा है छाछ वाला पानी। कितना लकी पौधा है ना ये, वाह। खैर चलो अब क्या करेंगे इसको, मतलब पौधों को कहाँ रखना है वो भी बड़ा सोचना पड़ता है। को एक कोना हमारा balcony का होता है जहाँ पे बहुत तेज़ धूप आती है, एक कोना होता है जिसमें बिल्कुल धूप नहीं आती, और जहाँ पे बहुत तेज़ धूप आती है उसमें भी कोई गारंटी नहीं है, कभी-कभी घूमते घूमते वहाँ भी धूप नहीं आती है। तो ये बात आपको नहीं समझ में आ रही, मुझे भी नहीं समझ में आ रही है। खैर <laughs> आगे बढ़ते हैं और हम पानी दे रहे हैं इन सबको। और ये है मेरे पास एक लिली का पौधा, मैं इसको लाई थी दो साल पहले और खाली उस टाइम पे जो इसने फ्लावरिंग करी थी, फूल देख के मैं लाई थी, उस फूल के बाद इसमें दूसरा फूल निकला नहीं है। तो अब मुझे किसी ने बताया कि जो इसकी लीव्स हैं वो काट दो, नई ग्रोथ निकलेगी तो फूल निकलेगा, अभी भी टाइम है, कर लो। तो मैं कर रही हूँ और भगवान जी को बोल रही हूँ प्लीज़ भगवान जी और कुछ नहीं तो जो पत्तियाँ काटी है वो दे देना <laughs> क्योंकि ग्रीनरी भी तो रहनी चाहिए ना। और ये सब रेन लिली के हैं, इनको भी मुझे काटने की बड़ी इच्छा हो रही थी पर फिर मेरे से नहीं, नहीं काटा गया। मुझे बड़ा ये रहता है मेरे पौधों में थोड़ा भी कट जाएंगे तो कैसा होगा, बेचारों ने इतनी सी इतनी मेहनत से तो एक पत्ती निकाली है, उसको आगे क्या करेंगे। और ये देखो, ये हमारा अरेबियन वैक्स आईवी है और यहाँ पे लगी हुई है एक सिंगोनियम का प्लांट। इसकी मिट्टी पता नहीं कैसे इतनी हार्ड हो गई है। जो मिट्टी लगाई थी हमने अच्छी लगाई थी और मैं खाद वाद अच्छे से दे रही हूँ, गुड़ाई वुड़ाई भी बीच बीच में हो रही है, पर ये इतना हार्ड हो गया कि पानी नहीं जा रहा है। और ये हमारी कोलियस की जो कटिंग है ये नहीं चली है क्योंकि मुझे उसको छाया में रखना चाहिए था और मैंने उसको रख दिया है ऐसी जगह पे जहाँ पे शाम की धूप आती है। खैर आगे बढ़ते हैं। अब गलतियाँ सब करते हैं यार, इतना दुखी होके रहेंगे तो कैसे जिएंगे, है ना। तो यही पानी देने का आज का मेरा काम है। और ये देखो, ये पर्पल हार्ट इतने छोटे से गमले में चल रहा है। ये बॉटल का कटा हुआ पार्ट है, उसके आधे में मैंने दूसरा प्लांट लगाया और ये थोड़ा सा ये बचा था उसमें मैंने ये पर्पल हार्ट लगा दिया और ये यहाँ चल रहा है। मैं इतनी खुश हूँ ना, मैं आपको बता ही नहीं सकती हूँ। और ये जो प्रिमरोज़ का पौधा है ना, ये इतना नौ-, नौटंकी होता है ना, एक दिन पानी नहीं लो तो ऐसे पड़ा होता है जैसे कि मतलब गया, और पानी दो और अगले दिन तो भाई चमक जाते हैं। पता नहीं कैसे करते हैं ये पौधे ऐसे इंसानों जैसी हरकतें। <laughs> चलो भाई साहब, आज, आज का हमारा ये ख़त्म होता है व्लॉग, मिलते हैं अगली बार। मैं और थोड़ा गुड़ाई उड़ाई और पानी बाकी का दे देती हूँ। पानी देते देते आप लोग भी देख बोर हो जाओगे। और फिर मिलते हैं अगली बार, तब तक अपना ध्यान रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक करना और अच्छी अच्छी बातें सब करना, ठीक है। मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।